देखो डॉल्फ जिगलर की जैसी प्रिडिक्शन है ना किंग ऑफ the ring के लिए एटलीस्ट मेरी वैसी तो नहीं होने वाली है। ऐसा लग रहा है कि पी के प्रिडिक्शन कर दियो बट ना not me मेरी prediction king of the ring के लिए बताऊँगा, लेकिन क्वीन ऑफ the ring के लिए मुझे पता है कि मेरे को किसको पिक करना है। It is Liv Morgan I have no idea कि ये थॉट क्यों आया मेरे दिमाग में बट सडनली मेरे को क्लिक हुआ that Liv Morgan has to win the crown और कोई रीजन नहीं है, बस ये दिल में आया तो मैंने बोल दिया। तो guys, my champions of the world में 3dxchetan and Monday Night Raw. ओ भाई क्या ही है, मतलब अब तो ऐसा लग रहा है कि स्मैकडाउन से बढ़िया कर सकती है रॉ। हालाँकि आज की रॉ से मेरे मेरे लिए ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी नहीं, because draft का ऑलरेडी मैंने पैटर्न देख लिया स्मैकडाउन में that they are not doing anything special. वो बस एक स्क्रिप्ट ले आए हैं, चार चार बंदे उसी में से पढ़ के बता रहे हैं कि भैया ये इसमें चला गया, ये इसमें चला गया, और भाई सब बैक स्टेज जो सुपरस्टार का रिएक्शंस दिखा रहे हैं वो और क्रिंज। अबे उससे अच्छा तो दिखाते ही मत भाई। वो वाला सीन मेरे को अच्छा लगता था पहले ड्राफ्ट में ना, जब सारे सुपरस्टार्स एक साथ एक ही कमरे में बैठे हुए थे एंड then जब पता चलता था कि ये इसमें जा रहा है, ओ भाई क्या रिएक्शन आता था। हाँ वही वाला ना, जब ड्राफ्ट में अंडरटेकर को पिक कर लिया रिक फ्लेयर ने एंड then जो उसका रिएक्शन आया it was crazy. तो ऐसे ही कुछ हो सकता था बट नहीं, अभी हमें थोड़ा टिकटॉक क्रिंजी वर्ड रिएक्शन दिखाना था। बट खैर शुरू में ही इन्होंने हार्ट बीट दे दी थी जब जेफ हार्डी को ऑलमोस्ट यूएस टाइटल पिक्चर में डाला। अबे यार, बट मेरे को पता है सबसे बढ़िया बात क्या लगी, that Jeff Hardy is definitely going to SmackDown क्योंकि उनका ड्राफ्ट हो गया। बट उन्होंने प्रोमो के दौरान ये भी टीज किया कि कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। एंड रिसेंटली किसी ने कमेंट भी किया था कि क्या जेफ हार्डी अपना विलो कैरेक्टर ला सकते हैं। Now it all make sense. Jeff Hardy को जब इतनी जगह से मार पड़ रही है, इतनी बार फेल हो रहे हैं, तो फिर भाई उन्हें कैरेक्टर चेंज करना चाहिए एंड विलो से अच्छा कोई कैरेक्टर उन्हें मिल नहीं सकता। सो I really hope कि अगर वो सही में जा रहे हैं तो सिर्फ थीम सॉन्ग के बलबूते पे नहीं बल्कि अब कैरेक्टर भी स्विच करने का टाइम आ गया है। पीपल नीड समथिंग न्यू। अगर लाइक अगर सही में वो आपको टॉप पे देखना चाहते हैं तो फिर आपको भी कुछ अलग करना पड़ेगा। बट ये जैसे कि हमें लग रहा था क्योंकि शार्लेट फ्लेयर स्मैकडाउन में चले गई, बेकी लिंच आ गई है रॉ में। Basically SmackDown and Raw tag team champions दोनों शिफ्ट हो चुके हैं एंड I assume कि या तो ये यूनिफाइड होने वाली है या फिर ये टाइटल ही स्विच हो जाएँगे, रॉ का स्मैकडाउन या स्मैकडाउन का रॉ। अबे इससे अच्छा ऐसा भी तो कर सकते हैं इसमें कि रॉ वुमेन्स और स्मैकडाउन वुमेन्स को छोड़ के इसमें भी you know W W women's champion and universal women's champion कर दे कुछ ऐसा, फिर ब्रांड का चक्कर ही नहीं रहेगा ना, वो वो ज़्यादा ठीक लगेगा। ऐसे ही ऊसोस को स्मैकडाउन में रखा गया, भाई क्या राहत मिली पॉल हेमन को कि हाश बच गए, because अगर ऊसोस निकल लेते ना रॉ में, भाई रोमन रेंस जो चटनी बनाने वाला था कोई नहीं सोच सकता वो। बॉबी लैशली को रॉ में रखा गया एंड साशा बैंक्स को स्मैकडाउन में ही रखा गया। And then what do you expected कि क्या देखने को मिलेगा? ऑफ कोर्स शाना बेज शाना Shayna Baszler versus Dana Brooke का match. I have no idea why Dana Brooke.
जिस टाइम पे शाइना बेजलर इतने डिस्ट्रक्टिव मोड में, वहाँ पे डेना ब्रुक से मैच करवा दिया। एंड ऑफ कोर्स मैच तो जीतना ही था, बट उसके मैच के बाद जब वो अटैक करने लग गई थी डेना ब्रुक को, तो do drop I and बचा लिया। And Doudrop and Shayna Baszler की राइवलरी देखने में मैं इंटरेस्टेड हूँ, because Doudrop is not someone जिसको easily Shayna Baszler you know बजा सकती है। सो I think इस मामले में तो ठीक हुआ, कोई ईवा मरी जैसे सुकड़ी लड़की से नहीं लड़ रही है। Do drop भाई बढ़िया कंपेटिटर है। एनएक्सटी यूके में मैंने मैच भी देखा था जो ट्रिपल थ्रेट में थी। सो या शाइना बेजलर को कंपटीशन अच्छा मिलेगा। Mansoor and Mustafa Ali versus Angel Garza and Humberto Carrillo के बीच मैच देखने को मिला। अगेन not that exciting. अगली तरफ बढ़ते हैं, Big E and Big D versus Big Bob and Dolph Ziggler के बीच भी मैच देखने को मिला। अबे क्या है इससे अच्छा Big E and Big D versus Big Bob and Big Z ऐसे रख देते ना, फिर डॉल्फ जिगलर का अलग क्यों रखा है भाई। लेकिन डॉल्फ जिगलर ने भाई पॉइंट बड़ा अच्छा निकाला कि किस तरह से डॉल्फ जिगलर की वजह से बिग ई और ड्रू मैकिंटायर यहाँ तक आए, क्योंकि डॉल्फ जिगलर के बॉडीगार्ड ही बने हैं दोनों। एक बार पहले बिग ई जब बने थे, जब AJ ली के साथ थे, और बाद में अभी रिसेंट में ड्रू मैकिंटायर भी थे। So that was a good thing. And सबसे बढ़िया जोक तो मेरे को ड्रू मैकिंटायर का ही लगा जब उन्होंने बोला कि वेल बिग ई को तुमने बनाया, then मुझे बनाया, एंड then Robert rude को काफी अच्छा प्रोग्रेस किया है। <laughs> वो अच्छा था। Overall match was also good, जिसमें बिग ई एंड ड्रू मैकिंटायर ने ऑफकोर्स मैच जीता। एंड मैच के बाद पता क्या चला कि बिग ई एंड मैकिंटायर का मैच होगा crown jewel में for the championship. Of course official नहीं हुआ क्योंकि माइक पे नहीं बोला यार, सिर्फ ऐसे ही बोल दिया कि टीवी वालों को ही पता चले, ऑडियंस को पता ही नहीं चला कि क्या हुआ, बट पता चल जाएगा। Nikki A S H and Rhea Ripley versus Natalya and Tamina के बीच भी मैच देखने को मिला। पता है यार, जब भी नटालिया आती है ना, कभी कभी तो बुरा भी लगने लगता है कि यार ये बंदी जब इतना लड़ रही है इतने टाइम से तो रिएक्शन क्यों नहीं मिलता, क्यों बिना रिएक्शन के लड़ रही है। I have no idea कि मोटिवेशन कहाँ से लाती है, बट जहाँ से भी लाती है I think बहुत बढ़िया है। एटलीस्ट इसी वजह से टिके तो हुए हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, वरना रो के बैठ जाते तो शायद ये भी निकल लेती। Goldberg एंड बॉबी लैशली का भी ऑफिशियल हो गया मैच भाई साहब crown jewel के लिए, क्योंकि अब ये सिर्फ नॉर्मल मैच नहीं, अब ये बन चुका है नो डिस्क्वालिफिकेशन मैच। और goldberg तो भाई जो खुश हुआ बंदा, मतलब इस खुशी में मैंने goldberg को पहले कभी भी नहीं देखा था। So yeah he is happy that he is going to kill Bobby Lashley. और भी ड्राफ्ट्स देखने को मिले, जैसे सेथ रॉलिंस को RAW में शिफ्ट कर दिया, मतलब एज को अगर लाएं और सेथ रॉलिंस का ना लाएं ऐसा नहीं हो सकता। इनके बीच भाई साहब फुल फ्लैश रेसलमेनिया तक राइवलरी चलेगी। शिंस्के नाकामुरा एंड रिक बुक्स को स्मैकडाउन में रखा, डेमियन प्रीस्ट को RAW में रखा, and Sheamus goes to SmackDown. Let's go Sheamus, wow. अभी हम कह सकते हैं कि शेमस वर्सेस रोमन रेंस, हाँ जब भी स्मैकडाउन का नाम ले वर्सेस रोमन रेंस ही लगा दे, है ना। AJ Styles एंड ओमोस को RAW में रखा, I was disappointed, मैं चाहता था AJ Styles स्मैकडाउन में जाए, बट ठीक है। Shayna Baszler goes to SmackDown, Kevin Owens को RAW में बुलाया गया, जाया ली को स्मैकडाउन में, जाया ली एनएक्सटी कॉल अप जो कि जा रही है स्मैकडाउन में। और हमें स्ट्रीट प्रॉफिट्स को RAW में मिलते दिखाई दिए, वाइकिंग रेडर्स गए RAW में, Finn Balor भी RAW में, वाइकिंग रेडर्स गए स्मैकडाउन में, Finn Balor आए RAW में और रिकोशे गए स्मैकडाउन में। वाह what a shift, because Finn Balor के लिए I was disappointed at Extreme Rules and अभी और भी ज़्यादा बात करूंगा बाद में, एंड में इसी के ऊपर चर्चा है। अभी देखते हैं रिकोशे स्मैकडाउन में बुला तो लिया है तो वहां पे कुछ होगा भी या नहीं। कैरियन क्रॉस को RAW में रखा गया, करियो और गार्जा को स्मैकडाउन में भेज दिया, एलेक्सा ब्लिस को RAW में रखा और सिजारो को भी स्मैकडाउन में ही रखा। And New Day versus Hurt Business such matches में उतना इंटरेस्ट नहीं आने वाला, मेरे को तो एटलीस्ट नहीं आया। बियांका वर्सेस शार्लेट फ्लेयर का मेन इवेंट देखने को मिला था जिसमें केओस मच गया भाई, बेकी लिंच, साशा बैंक्स सब आके आपस में लड़ती गई। crown jewel में क्या होने वाला है ये कुछ नहीं पता मुझे। At this point I just want a title unification match या फिर दोनों टाइटल्स एक साथ डिफेंड हो, उसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए जिस तरह से चारों एक साथ लड़ रहे हैं। कार्मेला को RAW में भेजा गया है स्मैकडाउन से, रिज हॉलैंड को स्मैकडाउन में भेजा गया एंड अमेरिका की तरफ से गोल्ड मेडल लेने वाले गेबल स्टीवसन को RAW के लिए साइन किया गया है, वहीं सैमी ज़ेन को स्मैकडाउन में रखा गया। सो ओवरऑल अगर हम देखें तो रोस्टर के मामले में अब RAW के पास भी कुछ ऐसा माल मसाला है कि अब वो कह नहीं सकते कि भाई साहब हमारे पास ये नहीं था, हमारे पास वो, अब तुम्हारे पास सब कुछ है, अब अब रोना मत, अब तो हमें चाहिए तीन घंटे का मस्त सा कॉन्टेंट, ठीक है। सो ये that was the Raw. Overall draft के मामले में तो मुझे तो नहीं लगता है कि ये मेरे को कभी याद भी आएगी 2021 वाला साल, because as such इन्होंने कुछ स्पेशल तो किया नहीं है जैसे कि हर साल करते हैं। मैं क्या कहता हूँ कि दो हज़ार जब तीस, दो हज़ार तीस आएगा तो ये ड्राफ्ट की वीडियो के लिए क्या मोमेंट्स निकालेंगे, यही दो हज़ार तीन चार वाले ही, कब तक, कब तक इनको यूज करने वाले हो। खैर एंड हमको लगेगा अरे सब ठीक है, कुछ हुआ ही नहीं था। That is the, that is the bad part जिसके बारे में सोशल मीडिया वाले लोग सही कंप्लेन करते हैं। And this is the part जहां पर लोग कहते हैं ना कि WWE हमारी इंटेलिजेंस टेस्ट करती है, क्योंकि ये तो बहुत बेसिक चीज़ थी। It is not like कि हमने बहुत बड़े थीसिस लिख दिए थे, एक छोटी सी एक्सपेक्टेशंस थी कि भैया बता देते कि रिंग क्यों टूटी, बट पता नहीं। अभिजीत कुमार ने लगा भाई तुझे पता है वो ब्रॉक का जुड़वा पार्कर ते-, तेरे को ट्विटर में फॉलो करता है। ये मैंने कमेंट इसीलिए लिखा because देखो पार्कर बॉर्डेक्स जो है उसकी इतनी ज़्यादा हाइप ऑलरेडी बन चुकी है सोशल मीडिया पे। एंड मैं ये कह रहा हूँ कि एनएक्सटी में जो ये रिक स्टाइनर है भाई, जब इसको इतना लोग रिंग में देखने के बाद पागल हो गए तो सोचो पार्कर को देखने के बाद क्या होने वाला है। एंड I feel like कि जैसे भी रोमन वर्सेस ब्रॉक का चलता है ना, ऐसी आज से छः सात साल बाद पार्कर वर्सेस रिक स्टाइनर का कुछ सीन देखने को मिलेगा। हम मेन इवेंट में इनके बारे में बात कर रहे होंगे, भाई टाइम चेंज होने वाला है। एंड I hope कि हम लोग तब तक यही चीज़ करते रहें। सो या मिलते हैं पाँच छः साल बाद, मतलब अभी भी मिलेंगे ही, बट पाँच छः साल बाद भी मिलेंगे जब हम ये सोचेंगे कि अरे हाँ हमने सोचा था ऐसा पहले कि सात साल बाद ऐसा होगा। एनीवेज आपका क्या ख्याल है इस बारे में कि क्या आपको WWE ने बेवकूफ़ बनाया नहीं? Because ring काटना is not a small thing. Comments में लिखकर बताओ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो।
Wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टर्म था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।